Hello everyone, welcome to the day 4 of answer writing series for general study. दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने आपको कल दिया था, आज हम इसकी वीडियो डिस्कशन कर रहे हैं। क्वेश्चन आपका है discuss the consequences of climate change on food security in the tropical countries, right. देखिए, पहले तो क्वेश्चन को ही समझना पड़ेगा। क्वेश्चन ने बोला आपको कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में बात करनी है। किस टाइप के कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में पूछा गया? Climate Change के कॉन्सिक्वेंसेस Food Security पे कैसे होंगे, और स्पेसिफिक रीजन डिफाइन किया गया है Tropical Countries का, राइट। तो देखिए, यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस वर्ड को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि हुआ क्या, मैंने मोस्टली बच्चों के ऑब्जर्व किए आंसर और मुझे ये पता लगा कि कॉन्सिक्वेंसेस के अंदर उन्होंने सिर्फ नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में बात की है कि Climate Change से नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, बट सर्टेनली कॉन्सिक्वेंसेस तो पॉजिटिव भी हो सकते हैं। आप सोचेंगे सर Climate Change तो एक नेगेटिव वर्ड है, उसके पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? मैं कह रहा हूं Food Security के ऊपर पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं नेगेटिव को भी और पॉजिटिव को भी। आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के आंसर भी मैं देखूं तो Kapil Bhardwaj for you Telegram channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे डेली बेसिस पे, यहाँ पे इस टेलीग्राम चैनल पे डेली बेसिस पे क्वेश्चन अपलोड होता है, उसके रिव्यू भी होते हैं और उसके बाद में नेक्स्ट डे हम वीडियो डिस्कशन करते हैं उसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखिए, इंट्रोडक्शन के अंदर आपको कुछ जनरल चीजें बतानी पड़ेंगी। या तो आप Tropical Countries के बारे में बता सकते हैं कि ट्रॉपिकल एरिया क्या होगा, या फिर आप Climate Change के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन के अंदर लिख सकते हैं। चॉइस is yours, लेकिन आप अपने हिसाब से इंट्रोडक्शन को मॉडिफाई कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से कुछ लाइनें उठा सकते हैं। ये एक मॉडल आंसर है, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसी को रेप्लिकेट कर देंगे। इससे जो आपका रेलेवेंट है उसी को उठा लेंगे। रेलेवेंट इन द सेंस आप पूरा लिखेंगे तो वर्ड लिमिट क्रॉस हो चुकी होगी। आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है कि इनमें से ये मेरे को याद रहेंगे तो मैं उसको उठा लूंगा, पिकअप करूंगा, उनको लिख लूंगा। तो देखो, Climate Change यस एक आपका ग्लोबल चैलेंज है और प्रोफाउंड इंपैक्ट हो रहा है आपका, सिर्फ Food Security के ऊपर ही नहीं, including even agriculture, even pest, even disease spread, even आपके डिजास्टर वगैरह, इन सब के ऊपर काफी गहरा इंपैक्ट इसका देखने को मिल रहा है। अब स्पेसिफिकली हम बात करते हैं Food Security के ऊपर, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस दोनों ही हो सकते हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। मैं चाहूंगा यहाँ पे इसके बाद में यहाँ आप एक डायग्राम बनाएंगे, उस डायग्राम के अंदर, उस मैप के अंदर, उस डायग्राम में आप दिखाएंगे कि एक्चुअली ट्रॉपिकल एरिया अर्थ के ऊपर कौन सा होता है। देखिए, यूपीएससी आपको अपने इनोवेशंस देने का जब भी स्कोप देता है तो आपको दिखाना पड़ेगा। अब आपने ये तो बता दिया कि 23.5 डिग्री नॉर्थ और 23.5 डिग्री साउथ के बीच में ये ट्रॉपिकल एरिया है, फाइन। इसके साथ साथ में आपको ये भी दिखाना कि यहाँ पे सनलाइट आप दिखाओगे और सनलाइट आप यहाँ पे दिखाओगे कि डायरेक्टली फॉल डाउन होती है इस एरिया में, और इसके बाद में जब सनलाइट जाती है तो वो टिल्ट होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, वो टिल्टेशन की तरफ चली जाती है। तो ये शॉर्ट ऑफ डिस्कशन आप यहाँ पे करोगे। इसके बाद में आप कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर आ जाओगे कि नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, पहले नेगेटिव पे बात करते हैं। तो सबसे पहला कॉन्सिक्वेंस आता है कि इंपैक्ट जो आपका क्रॉप यील्ड पे होगा, डेफिनेटली इंपैक्ट होगा, क्योंकि देखिए जो आपका ग्रोइंग सीजन है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, टेम्परेचर बढ़ गया है तो रबी क्रॉप्स जहां पे ग्रो करनी थी हमने वो रबी क्रॉप्स लेट ग्रो होंगी, तो डेफिनेटली वो हमारे लिए एफिशिएंसी के लिहाज से काफी हद तक हैम्पर करेगा। इसके इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपने ये पॉइंट तो बता दिया कि ट्रॉपिकल रीजन में राइजिंग टेम्परेचर की वजह से इंपैक्ट आया। मैं चाहता हूं कि आप लोग इन सब चीजों को अपने एग्जाम्पल के साथ सपोर्ट करें। तो सेकंड लाइन इसी के बाद यहां से आप इसको हटा के बल्कि ये कर सकते हो कि आप अपना एग्जाम्पल दीजिए कि जैसे इंडिया के अंदर काफी हद तक नॉर्दर्न प्लेन में वीट ग्रो किया जाता है जो कि रबी क्रॉप है, बट टेम्परेचर चेंज होने की वजह से, हाई टेम्परेचर होने की वजह से वीट की जो प्रोडक्शन है वो स्लाइटली डिक्लाइन हो रही है, and that's a critical issue. ये आप एग्जाम्पल के तौर पे मेंशन कर सकते हो। फिर इसके बाद में सेकंड पॉइंट आएगा आपका shift in the agricultural zone. देखिए ट्रॉपिकल एरिया है, ट्रॉपिकल एरिया का सेंस ये था कि सर यहाँ पे इतनी सनलाइट आती है उतनी हीटिंग या टेम्परेचर मेंटेन होता है, बट अब अगर ट्रॉपिकल एरिया के अंदर ही आप समझोगे कि टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा तो डेफिनेटली हमारी जो क्रॉप्स ट्रॉपिकल एरिया के अंदर हो रही थी अब उनको हम सब ट्रॉपिकल एरिया के अंदर ग्रो करना स्टार्ट करेंगे। मतलब ये हुआ कि ट्रॉपिकल एरिया हमारे लिए एग्रीकल्चर के हिसाब से थोड़े से इरेलीवेंट हो जाएंगे। तो ये हमें देखने को मिलेगा कि यहाँ पे एग्रीकल्चर जोन जो है वो धीरे धीरे शिफ्ट हो सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे जैसे अफ्रीका का साहिल रीजन है, ठीक है ना, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, यहाँ हमें देखने को मिला प्रीवियसली ये एक फर्टाइल लैंड था, लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया, अब ये इनफर्टिलिटी की तरफ बढ़ रहा है। तो डेफिनेटली हमारे लिए इस तरीके से एरिया जो है वो खराब हो सकता है, वो भी एक क्रिटिकल इशू रहेगा। फिर हम बात करते हैं increase frequency of extreme weather event. Increase frequency of extreme weather event, देखिए साइक्लोन हो गया, टोर्नेडो हो गया, फ्लड हो गया, ड्रोट हो गया, ये कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जो काफी ज्यादा आएंगे, डेफिनेटली फ्रीक्वेंसी इनकी बढ़ जाएगी, तो वो भी हमारे लिए एक क्रिटिकल प्रॉब्लम हो जाती है। एक लॉन्ग टर्म Food Security के लिए वो हमारे लिए काफी क्रिटिकल इश्यूज देखने को मिल सकता है। एग्जाम्पल आप यहाँ पे भी दे सकते हो, जैसे साउथ ईस्ट एशिया की मैं बात करता हूँ पर्टिकुलरली, तो वहां पे अब साइक्लोन जो है वो ज्यादा आने लग गए हैं, पहले भी आते थे बट अब साइक्लोन ज्यादा आएंगे, साइक्लोन आएंगे तो फ्लड ज्यादा होगी, दैट्स अ क्रिटिकल प्रॉब्लम। इसके अलावा आप बात कर सकते हो वाटर स्कैरसिटी के ऊपर। देखिए इरिगेशन के अंदर सबसे ज्यादा अमाउंट में वाटर हम यूज करते हैं, इरिगेशन के अंदर हम सबसे ज्यादा अमाउंट में वाटर का यूज करते हैं। अब जब इरिगेशन में सबसे ज्यादा अमाउंट में वाटर हम यूज करते हैं तो आप नेचुरली समझ सकते हो कि अगर वाटर स्कैरसिटी होगी, ज्यादा सनलाइट आई, ज्यादा वार्मिंग हुई, तो आपको ज्यादा वाटर यूज करना पड़ेगा and there will be more evaporation. अब ज्यादा इवेपोरेशन अगर होगा तो आप समझ सकते हो वो आपके लिए क्रिटिकल कंडीशन होगी, आप ज्यादा पानी का फिर से यूज करोगे और वो वाटर स्कैरसिटी की तरफ आपको धकेलेगा। दूसरा, आपकी जो क्रॉप यील्ड है, भाई क्रॉप को जितना वाटर रिक्वायर्ड था वो भी आपका क्या हो जाएगा, कम हो गया है, वाटर अवेलेबल है ही नहीं, तो डेफिनेटली वो भी आपकी क्रॉप यील्ड के लिए नेगेटिव इंपैक्ट देगा। अगेन साउथ एशिया का आप एग्जाम्पल लोगे वाटर शॉर्टेज आपको एग्रीकल्चरल एरिया में देखने को मिल रही है। सिर्फ एग्रीकल्चर तक लिमिटेड नहीं है, बहुत सारी सिटीज हमारी ऐसी हैं, कमेंट में बताइए आप कौन सी सिटीज हैं जिनमें इवन वाटर स्कैरसिटी से लोग सफर कर रहे हैं। फिर हमारे पास आता है फिशरीज को थ्रेट। देखिए जो मेरीन रिसोर्सेज होते हैं ना, मेरीन ऑर्गेनिजम्स होते हैं, they are very sensitive towards temperature. क्यों? क्योंकि वाटर जल्दी सी टेम्परेचर को चेंज नहीं करता है, मॉडिफाई नहीं करता है। अब वाटर जल्दी से टेम्परेचर चेंज नहीं करेगा, मॉडिफाई नहीं करेगा, बट अब Global Warming होगी तो बड़े लंबे टाइम तक वार्मिंग रहेगी, फिर तो टेम्परेचर चेंज होगा, और अगर टेम्परेचर चेंज होगा उस टाइम पे मैरीन रिसोर्सेज, फिशरीज वो क्रिटिकल प्रॉब्लम में होंगे और वो थ्राइव नहीं कर पाएंगे, और वो हमारे लिए जो फिशरमैन हैं उनके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम के तौर पे देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो जो कोरल ट्रायंगल है साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, एक तो उसके ऊपर थ्रेट है, दूसरा उसके आसपास की जो बायोडाइवर्सिटी है, फिश स्टॉक वगैरह है, कैरिबियन सी के अंदर जो फिश स्टॉक है इवन वो भी डिक्लाइन हो रहा है, तो फिशरमैन के लिए भी काफी क्रिटिकल इशू होंगे और वो हमारी Food Security के लिए नेगेटिव इंपैक्ट करेगा। फिर पेस्ट एंड डिजीज, भैया नेचुरल सी बात है, आप अपने घर पे खाना बनाओ उसको हाई टेम्परेचर पे रख के देखो, बड़ी जल्दी वो खराब हो जाएगा। तो पेस्ट एंड डिजीज यहाँ पे भी ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं, क्योंकि ये जैसे फंगी हो गया, ठीक है, उनकी एक्टिविटी बढ़ जाती है टेम्परेचर ज़्यादा होने से, तो आपके फूड को खराब होने की पॉसिबिलिटीज जो हैं वो ज़्यादा होंगी। ईस्ट अफ्रीका का आप एग्जांपल ले सकते हो। अब अबंडेंट लोकस्ट अटैक जो है इथोपिया में, सोमालिया में, केन्या में देखने को मिलते हैं। ऐसे ही आपका सॉइल डिग्रेडेशन और सॉइल फर्टिलिटी पे बात करते हैं। देखो आप देखो Climate Change अगर होगा तो नेचुरल सी बात है, एक तो फ्लड ज़्यादा आएगी या ड्रोट कंडीशंस ज़्यादा होंगी, दोनों ही केसेस के अंदर सॉइल के इरोजन की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। अब सॉइल इरोजन अगर ज़्यादा होगा तो ये भी नेचुरल सी बात है कि सॉइल तो भाई काफ़ी लंबे टाइम का प्रोसेस होती है डेवलपमेंट, एक सेंटीमीटर सॉइल बनने में भी काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है, हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं। तो आप ये समझ सकते हो कि इतनी ज़्यादा सॉइल इरोजन होगा तो प्रोडक्टिविटी अपने आप ही डिक्लाइन हो जाएगी एग्रीकल्चर की और हमारी Food Security में इश्यूज क्रिएट हो जाएंगे। फिर आते हैं socio economic impact, increase in the poverty. सिर्फ Food Security ही नहीं भाई, न्यूट्रिशन के बारे में भी बात की जाती है। तो देखिए अगर हम सिर्फ बेसिक क्रॉप्स ही ग्रो कर पाएंगे, हम न्यूट्रिशन वैल्यू पे ध्यान नहीं देंगे, तो सिर्फ हंगर को मिनिमाइज करना is not the target. Ideal target ये भी है कि हमें न्यूट्रिशन के ऊपर भी फोकस करना है। तो उससे सोशो इकोनॉमिक इंपैक्ट आएगा, पॉवर्टी इंक्रीज होगी, हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेस नेगेटिव होंगे और फार्मर की इनकम जो है भाई आपके इंडिया के अंदर देखो कितनी परसेंट, सिक्सटी परसेंट से ज्यादा पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। Climate Change होगा, उनकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस है डेफिनेटली वो इंपैक्ट होंगी। अब आप ये सोच के देखो कि सोशियो इकोनॉमिक इंपैक्ट के कॉन्सिक्वेंसेस बहुत नेगेटिव होते हैं, क्योंकि रूरल इंडिया के अंदर डिमांड कम होगी और इससे हमारी इकोनॉमी नेगेटिव हैम्पर होगी। फिर माल न्यूट्रिशन और हेल्थ इश्यूज, जैसा मैंने बताया कि भाई हमारे पास अगर क्रॉप अवेलेबिलिटी नहीं है, वैरायटी नहीं है, तो हमारे पास माल न्यूट्रिशन होगा, उससे हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो वीक होगा, और वीक होगा तो डेफिनेटली हमारे पास हेल्थ बर्डन जो है वो भी यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि आप सब सहारन अफ्रीका के अंदर बात कर सकते हो, इरेटिक वेदर कंडीशंस की वजह से यहाँ पे माल न्यूट्रिशन इंक्रीज हुआ है और यहाँ पे जो चिल्ड्रंस हैं, वुमेन्स हैं, प्रेग्नेंट वुमेन हैं, उनकी जो एक्सपेक्टेड लाइफ है ना वो बहुत कम हो गई है।
फिर हम डिस्प्लेसमेंट और माइग्रेशन की बात करते हैं ना। What will happen भाई, if people are under the climate threat तो they will leave that area and try to move on the another area. But एक लिमिट से ज्यादा तो कहीं रहना पॉसिबल नहीं है, तो लैंड पे बर्डन भी बढ़ेगा, माइग्रेशन भी होगा और आपकी ये जो इनहेबिटेबल कंडीशंस हैं वो क्रिएट हो जाएंगी। आप यहाँ पे बांग्लादेश का एग्जांपल ले सकते हो, फ्रिक्वेंट फ्लड की वजह से, रिवर इरोजन की वजह से बांग्लादेश के कोस्टल एरिया खाली हो चुके हैं। तो ये कॉन्सिक्वेंस ट्रॉपिकल एरिया में कहीं भी देखने को मिल सकते हैं। बट अब ऐसा नहीं है कि Climate Change के फूड पे नेगेटिव इंपैक्ट ही है, कॉन्सिक्वेंसेस पॉजिटिव भी हैं, जिसमें आता है आपका इंपैक्ट ऑन क्रॉप यील्ड। कैसे? देखो, कुछ क्रॉप्स ऐसी होती है जो हाई टेम्परेचर पे ही ग्रो हो सकती हैं, तो उनकी अरेना तो खुल गई ना भाई। वो क्रॉप्स को हम पहले ग्रो नहीं कर पा रहे थे, अब उनको ग्रो कर पा रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक अच्छा एग्जाम्पल बन सकता है। जैसे कि ट्रॉपिकल रीजन के अंदर अगर हम बात करते हैं तो क्रॉप्स के अंदर जैसे एंडीज वगैरह रीजन में मेज ग्रो नहीं कर सकते थे, अब हम मेज ग्रो कर सकते हैं, अब ठीक टेम्परेचर वहां पे रहता है। ऐसे ही एग्रीकल्चर जोन शिफ्ट हो गए। जैसा मैंने बताया कि Climate Change की वजह से जो ट्रॉपिकल में हो रहा था वो चीजें सब ट्रॉपिकल में हो रही हैं। मतलब ये हुआ कि सब ट्रॉपिकल एरिया भी उस एग्रीकल्चर को अब सपोर्ट करना स्टार्ट कर चुके हैं, तो वो हमारे लिए एरिया एक्सपेंशन हो रहा है। जैसे कुछ एरियाज ऐसे थे जिनमें कॉफी टी नहीं ग्रो कर सकते थे, अब हम उनमें ग्रो कर सकते हैं। फिर से आती बात increase in frequency of extreme weather event. Although extreme weather event negative होते हैं, गलत होते हैं, लेकिन एक्सट्रीम वेदर इवेंट कुछ कुछ एरिया जहां पे आपकी बारिश आती ही नहीं है वहां भी बारिश पहुंच जाएगी, तो वहां बारिश पहुंचेगी तो उस लैंड को हम यूज कर पाएंगे, ठीक है। फिर आता है आपका वाटर स्कैर्सिटी और इसके इंपैक्ट। वाटर स्कैर्सिटी जो है वो जब होगी तो हम नए इनोवेटिव मेथड्स पे काम करेंगे, कुछ नई वाटर मैनेजमेंट पे काम करेंगे, तो वाटर मैनेजमेंट पे काम करेंगे, नई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हमें यहाँ पे देखने को मिल सकती है। जैसे केरला का एग्जांपल यहाँ पे दिया जाता है कि farmer have adopted drip irrigation in Kerala, ठीक है। ड्रिप इरिगेशन पे फार्मर ने फोकस किया है। ड्रिप इरिगेशन पे फार्मर ने फोकस करने का क्या मतलब था भाई, वाटर स्कैर्सिटी तो उसको हैंडल करना है हमें। फिर फिशरीज और मैरीन रिसोर्सेज को ऑल दो थ्रेट होता है, लेकिन <clears throat> कुछ कुछ रिसोर्सेज ऐसे होते हैं, कुछ कुछ मैरीन ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो हाई टेम्परेचर पे थ्राइव करते हैं। जैसे तंजानिया के अंदर, मोजाम्बिक के अंदर अब फिशरी ज्यादा होने लग गई है, तो ये पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंस है, ठीक है। <clears throat> ऐसे ही पेस्ट और जो इंक्रीज पेस्ट और डिजीज की बात करते हैं तो कुछ ऐसे भी होते हैं भाई जो कूलर एरिया में पेस्ट थ्राइव करते हैं। अब वो एरिया वार्म हो जाएंगे और एक टेम्परेचर के ज्यादा तो वो भी बियर नहीं कर पाएंगे, तो डेफिनेटली वो भी एक थ्रेट जो मिनिमाइज हो सकता है। और सॉइल डिग्रेडेशन की जहां तक बात आती है तो हमें ये भी पता लगता है सर एग्रीकल्चर जहां एरिया में फ्लड आ रही है वो तो चलो प्रॉब्लम है, लेकिन जिन एरिया में बारिश आना स्टार्ट हो गई है, डेजर्टिक है या सेमी एरिड एरिया है, बारिश आएगी तो हमारे पास डिफरेंट वेजिटेशन होगा, वेजिटेशन होगा तो नेचुरल सी बात है सॉइल को कंजर्व कर पाएंगे। तो कंक्लूजन ये है कि देखो ज़्यादा तो नेगेटिव इंपैक्ट ही होते हैं, लेकिन उसके पॉजिटिव इंपैक्ट भी होते हैं। आंसर दोनों लेवल पे ही कवर करना है। हाँ, पॉजिटिव इंपैक्ट कम है, एग्जैगरेट बहुत ज़्यादा नहीं करना है, कुछ पॉइंट सेलेक्ट कर सकते हो, बस उसी के ऊपर बात करोगे, बाकी सब पे बात नहीं करोगे। क्वेश्चन के दोनों पिलर को ही डिस्कस करना जरूरी है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Thank you very much, best wishes.